हलो फ्रेंज आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने चानल लीगल हेल्पिन हिंदी में फ्रेंज आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सुप्रीम कोट के एक एहम जज्ज्मेंट के उपर जिसमें की दिवाले के पटाकों की बिकरी के उपर सुप्रीम कोट ने फैसला सुनाया है जिसमें सुप्रीम कोट ने देश भर में पटाकों की बिकरी पर रोक नहीं लगाई है लेकिन इसके लिए कुछ शर्ते जरूर लगा दी है सुप्रीम कोट ने ये जो तै किया गया है डेसिमल उसे ज्यादा लिमिट वाले पटाकों की फिलिपकार्ट और एमाजॉन जैसी एकॉमर्स वेबसाइट पर बिक्री को रोकने के लिए कहा है कोट ने ये भी कहा है कि जो पटाके कम प्रदूशन फैलाते हैं उनकी बजारों में बिक्री हो और दिपावली जैसे त्योहारों पर रात के आठ बजे से दस बजे तक ही आतिस पाजी की जानी चाहिए जेस्टिस एके सीकरी और जेस्टिस अशोग भूशन की पीटने मंगलवार को 23 अक्टूबर 2018 को ये फैसला सुनाया कि क्रिस्मस न्यू यर और शादी जैसे मौकों पर रात को कुछ देर के लिए आतिश पाजी की जा सकती है लेकिन इस दोरान उन्हें कम प्रदूशन फैलाने वाले पटाके ही जलाने होंगे खास कर क्रिस्मस और न्यू यर वाले रात को ग्यारा बच्पन से लेकर रात को साड़े बारा बज़े तक यानि की 35 मिनत तक ही आतिस पाजी करनी होगी सुप्रिम कोट ने सकत निर्देश दिये हैं कि लड़ी की बिकरी पर भी रोक रहेगी क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा ध्वनी प्रदूशन होता है और वायू प्रदूशन फैलता है और बहुत सारा कच्रा भी कठा हो जाता है अगर जो लिमिट तै की गई है उससे बड़े पटाखी की आउनलाइन बिकरी होती है तो जो रिलेटिट कंपनिया है उन पर अवमानना करने की कारवाई की जाएगी प्रशाशन द्वारा तै किये गए लाइसेंसी बजारों या फिर दुकानों पर कम प्रदूशन वाले पटाखों की बिकरी ही हो सकेगी अगर किसी इलाके में जो प्रतिबंधित पटाखों की बिकरी होती हुई पाई जाती है तो इसका जिम्मेदार जो वहाँ का रिलेटिट पुलिस स्टेशन होगा वहाँ का एसेच जो होगा इसके अलावा सुप्रीम कोट ने ये भी कहा कि केंदर और राजे समुदाइक आतिश बाजी को बढ़ावा देने के तरीके तलाशें ताकि ज़्यादा प्रदूशन ना फैल सके इसके लिए जो स्पेशल जगा होंगी पहले से तै की जाएं और उसके बारे में पबलिक को जानकारी दी जाए कि कहां पर सारवजनिक आतिश बाजी की जाएगी और वो सब दिवाली से पहले होना चाहिए केंद्र और राजी के प्रदूशन नियंतरन बोर्ड दिवाली के साथ दिन पहले और साथ दिन बाद तक प्रदूशन कस्तर देखेंगे और उसे रेगुलेट करेंगे सुप्रीम कोट ने पिछले साल अक्टूबर में तीन बच्चों की याचिकाओं पर दिल्ली एंसियार में पटाकों की बिकरी पर रोक लगा दी थी दिल्ली में रहने वाले तीन साल के अरजुन गोपाल, तीन साल के आरोभंडारी और पांच साल की जोयराओ भासी ने अपने माता पिता और वकीलों के जरिए याचिकाओं दायर करके दिल्ली में पटाकों की बिकरी पर रोक लगाने की मांग की थी दिल्ली NCR में पटाकों पर बेहन के फैंसले के बाद उसके पक्ष और उसके विरोध में याचिकाएं दायर होई थी इन्ही पर सुप्रीम कोट ने याचिका करता हूँ और पटाका निर्माता हूँ और केंद्रे प्रदूशन नियंतरन बोर्ड की दलीले सुनने के बाद 28 अगस्त को फैंसला सुरक्षित रखा था सुनवाई के दोरान कोट ने कहा था कि स्वास्ते और कारो बार के अधिकारों के बीच संतुलन साथना बहुत जरूरी है तो फ्रेंस ये था आज का हमारा वीडियो सुप्रीम कोट के एक एहम फैसलों के उपर जिसमें की उन्होंने दिवाले के पटाकों पर अपना जज़्ज्मेंट सुनाया उमीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करिए शेयर करिए और अगर आपको ये चैनल अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब भी कर लीजे और साथ में दिएगे बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करिए तो फ्रेंज आज के लिए इतना ही मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू वेरी मच